जय हिंद दोस्तों, UPSC हिंदी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं अवनीश सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमारी है हिस्ट्री की क्लास फिफ्थ, डे फाइव है हमारा आज हिस्ट्री का। हम लोग देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन, लेकिन पहला क्वेश्चन देखने से पहले एक बात बता दूं आप लोगों को, जिन लोगों ने हमारा Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया है, ये पीडीएफ प्राप्त करने के लिए, ये पीडीएफ पाने के लिए वो लोग हमारा ये Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा Telegram Channel है UPSC Hindi for civil services, UPSC Hindi for civil services CS। इस Telegram Channel को आप क्या करें, ज्वाइन कर लें और आपको ये पीडीएफ वहां पे मिल जाया करेगी। आइए चलिए शुरू करते हैं हम लोग अपनी पहली क्लास। पहला प्रश्न है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? यानी सिंधु घाटी सभ्यता में जो सबसे बड़ी इमारत पाई गई, बहुत सारी इमारतें पाई गई, बहुत सारे स्कल्पचर्स पाए गए, उनमें सबसे बड़ी इमारत, सबसे बड़ी जो है इमारत वो कौन सी है? तो हमारा आंसर है स्नानागार। स्नानागार जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। ये जो स्नानागार है वो कहाँ पाया गया? ये स्नानागार कहाँ पाया गया? ये पाया गया मोहनजोदड़ो में। मोहनजोदड़ो में पाया गया। मोहनजोदड़ो कहाँ पर है? मोहनजोदड़ो कहाँ पे है? ये कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में है। किस नदी के किनारे है? किस नदी के किनारे? सिंधु नदी के किनारे। कल मैंने ट्रिक बताया था कि जहां पे भी दड़ो दड़ो लगेगा वो कहाँ पे होगा? सिंधु नदी के किनारे पर होगा। तो ये था हमारा पहला प्रश्न। दूसरा, वे दो स्थान जहां से अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं कौन से हैं? वे दो स्थान जहां से अग्निकुंड प्राप्त हुए कौन से हैं वो स्थान? तो वे स्थान हैं लोथल और कालीबंगा। लोथल और कालीबंगा से हमें क्या प्राप्त हुए हैं? अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। कहाँ पे था लोथल? लोथल और कालीबंगा कल मैंने बताया था ये किन किन जगह पे है, आप लोग कमेंट करके बताएं। वे दो स्थान जहां से अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं वे लोथल और कालीबंगा हैं। वे लोथल हैं और कालीबंगा हैं। ये दोनों किन, कहां से, कहां पे हैं, किन स्टेट्स में है, ये बताएं आप लोग कमेंट करके। हमारा अगला प्रश्न है, पशुपतिनाथ की मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई है? पशुपतिनाथ की मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई है? तो हमारा उत्तर है मोहनजोदड़ो से। कहां से प्राप्त हुई है? मोहनजोदड़ो से। पशुपतिनाथ की मूर्ति कहां से प्राप्त हुई है, किस स्थान से प्राप्त हुई है? हमारा जवाब है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। मनके बनाने के कारखाने, मनके बनाने के कारखाने किन दो स्थलों से प्राप्त हुए? हमारा अगला प्रश्न है, मनके बनाने के कारखाने किन दो स्थलों से प्राप्त हुए हैं?
कमेंट करके बताइए। आप लोग कमेंट भी किया कीजिए, मैं अब जानबूझ के आप लोगों को दो सेकंड का पॉज देता हूं ताकि आप भी सोचिए, दिमाग पे आपके जोर पड़े। मनके बनाने के कारखाने जो है वो किन दो स्थलों से प्राप्त हुए हैं? लोथल और चन्हूदड़ो। लोथल और चन्हूदड़ो। नेक्स्ट, लेखन कला की उचित प्रणाली, लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाली पहली सभ्यता थी। लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाली पहली सभ्यता थी सुमेरिया की सभ्यता। कहाँ की सभ्यता थी? सुमेरिया की सभ्यता थी। नेक्स्ट, पिग्गट, ये आधा ग है। पिग्गट ने किन दो स्थानों को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा? पिग्गट ने किन दो स्थानों को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है? बताइए, किन दो स्थानों को कहा है? वे दो स्थान हैं हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, इन दो स्थानों को पिग्गट ने पिग्गट ने क्या कहा है? विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, स्वास्तिक चिन्ह संबंधित है। स्वास्तिक चिन्ह संबंधित है किस चीज से? स्वास्तिक चिन्ह किस चीज से संबंधित है? तो ये संबंधित है सूर्य की उपासना से। स्वास्तिक चिन्ह किससे संबंधित है? सूर्य से संबंधित है। इसमें सूर्य की उपासना की जाती है। क्वेश्चन नंबर एट, नेक्स्ट, सैंधव समाज मातृसत्तात्मक था या पितृसत्तात्मक? सैंधव समाज किस तरह का समाज था? मातृसत्तात्मक समाज था या पितृसत्तात्मक समाज था? बताइए आप लोग, मातृसत्तात्मक था या पितृसत्तात्मक? सैंधव समाज जो है एक मातृसत्तात्मक समाज था। किस तरह का समाज था? मातृसत्तात्मक समाज था। और ये कहाँ कैसे पता चलता है? क्योंकि वहां पे क्या पाई गई हैं? स्त्री की मृण मूर्तियां पाई गई हैं, यानी कि मिट्टी की मूर्तियां, मिट्टी की मूर्तियां पाई गई हैं जो कि स्त्री की हैं। इससे हम लोग पता लगा सकते हैं कि वहां पे क्या है, सिंधु समाज किस तरह का था। उस मिट्टी के उस आकृति से पता चलता है कि यहाँ का समाज जो है वो मातृसत्तात्मक समाज था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, एकमात्र हड़प्पाकालीन स्थल जिसका निचला शहर भी किले से घिरा हुआ था। एकमात्र हड़प्पाकालीन स्थल जिसका निचला शहर भी क्या है, किले से घिरा हुआ था, तो वो है कालीबंगन। कौन सा स्थान है? कालीबंगन। अच्छा, कालीबंगन का अर्थ क्या है? कालीबंगन का अर्थ क्या है? काली चूड़ियां।
कालीबंगन का अर्थ क्या है? काली चूड़ियां। कालीबंगन कहां पर था? कालीबंगन कहां पर था? आप लोग कमेंट करके बताएं, कालीबंगन कहां पर था? हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, वैदिक कालीन सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? वैदिक कालीन सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? तो हमारी वैदिक कालीन जो सभ्यता थी वो ग्रामीण सभ्यता थी, ग्रामीण सभ्यता थी। अच्छा, ये वैदिक सभ्यता हम लोग कहते किसको हैं? वैदिक सभ्यता, वैदिक सभ्यता किस सभ्यता को हम लोग वैदिक सभ्यता कहते हैं? तो ये आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता थी। आर्यों द्वारा, आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता ही क्या कहलाती है? आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता ही क्या कहलाती है? वैदिक सभ्यता। अच्छा, कभी आपसे अगर प्रश्न पूछ ले कि इनकी भाषा क्या थी, इनकी भाषा क्या थी, तो इनकी भाषा क्या थी? संस्कृत। क्या भाषा थी? संस्कृत। संस्कृत भाषा थी इनकी। सभ्यता ग्रामीण थी, आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता थी और भाषा थी किसकी, कैसी, कौन सी? संस्कृत भाषा थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, आर्यों के प्रशासनिक इकाई का आरोही क्रम। आर्यों की जो प्रशासनिक इकाई थी उसका आरोही क्रम क्या था? यहां से प्रश्न पूछा हुआ है, बताइए आप लोग। आर्यों की प्रशासनिक इकाई का आरोही क्रम क्या है? कुल, फिर ग्राम, विश, जन और राष्ट्र। कुल, ग्राम, विश, जन और पांचवा क्या है? राष्ट्र। सबसे छोटा और सब, फिर सबसे बड़ा। कुल से, कुल के बाद ग्राम, ग्राम के बाद विश, विश के बाद जन, जन के बाद राष्ट्र। अच्छा, कभी आपसे अगर पूछ ले, कभी यहां से अगर आपसे पूछ ले कि जो विष का प्रधान था, जो विष का प्रधान था वो क्या कहलाता था, तो आपका उत्तर क्या होगा? विषपति। क्या कहलाता था? विषपति कहलाता था। क्या कहलाता था? विषपति। जन का, जन का प्रधान क्या कहलाता था? जन का प्रधान क्या कहलाता था? राजन। जन का प्रधान क्या कहलाता था? राजन कहलाता था। अच्छा, फिर राष्ट्र का प्रधान बताइए आप लोग, आप लोग कमेंट करके बताइए कि राष्ट्र के प्रधान को क्या कहते थे, ग्राम के प्रधान को क्या कहते थे, ग्राम के प्रधान को क्या कहते थे, कमेंट करके बताइए। ग्राम के प्रधान को क्या कहते थे? ग्रामीणी, ग्रामीणी कहते थे।
तो ये हो गया। चलते हैं हम लोग अपने अगले प्रश्न पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वैदिक काल में वशिष्ठ वशिष्ठ और विश्वामित्र कौन थे? वशिष्ठ और विश्वामित्र कौन थे वैदिक काल में? कौन थे ये लोग बताइए? ये लोग थे पुरोहित। ये लोग कौन थे? वशिष्ठ और विश्वामित्र दोनों पुरोहित थे। कभी आपको सेंटेंस में ऐसे दे सकता है, कैसे फॉर्म करेगा कि वशिष्ठ जो है वो उदार पुरोहित थे, वशिष्ठ एक उदार पुरोहित थे, तो वहां पे गलत मारना होगा क्योंकि जो वशिष्ठ थे वो रूढ़िवादी पुरोहित थे। जो वशिष्ठ थे वो रूढ़िवादी रूढ़िवादी पुरोहित थे। वशिष्ठ किस प्रकार के पुरोहित थे? रूढ़िवादी। और विश्वामित्र एक उदार एक उदार पुरोहित थे। तो ऐसे सेंटेंस फॉर्म करके आपके लिए इनको ऐसे कर सकता है, इनको ऐसे, इनके साथ इस इस वर्ड को यूज करेगा। तो क्या करना है वहां पे आपको गलत मारना है, क्योंकि विश्वामित्र क्या थे? उदार, और वशिष्ठ रूढ़िवादी पुरोहित थे। चलते हैं हम लोग अपने अगले प्रश्न पे। वैदिक काल में भागदुह कौन था? वैदिक काल में भागदुह कौन था? अभी 2023 में प्रश्न आया था यहां से, 2023 में यहां से प्रश्न आया था कि वैदिक काल में भागदुह किस अधिकारी को, मिलान में था वो शायद, लेकिन इसी से मिल जाता। भागदुह किस अधिकारी को कहा जाता था? राजस्व, 2023 में ये प्रश्न आया, राजस्व कर एकत्र करने वाले अधिकारी को क्या कहते थे? भागदुह। राजस्व कर एकत्रित करने वाले अधिकारी को क्या कहते थे हम लोग? भागदुह कहते थे। अच्छा, फिर पुरब किसे कहते थे? पुरब, पुरब किसे कहते थे? दुर्गपति को। दुर्गपति को क्या कहते थे हम लोग? पुरब। स्पर्श, हम लोग स्पर्श किसे कहते थे? जनता की गतिविधियों को देखने वाला गुप्तचर। जनता की गतिविधियों को देखने वाला गुप्तचर क्या कहलाता था? स्पर्श कहलाता था। अच्छा, कभी पूछते आपसे वाजपति, वाजपति किसे कहते थे? कभी पूछते वाजपति किसे कहते थे? तो गोचर भूमि के अधिकारी को, गोचर भूमि के अधिकारी को क्या कहते थे हम लोग? वाजपति कहते थे। तो यहां हम लोगों ने कई तरह के अधिकारी देखे कि इनको क्या कहते थे। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वैदिक काल में श्रेष्ठ एवं संभ्रांत लोगों की संस्था थी। वैदिक काल में श्रेष्ठ और संभ्रांत लोगों की संस्था को क्या कहते थे हम लोग? क्या कहते थे? सभा। सभा कहते थे। और ये कौन थी सभा और समिति कौन थी? सभा, एक थी सभा और दूसरी थी समिति, दूसरी थी समिति।
दूसरी थी समिति। तो ये सभा और समिति क्या करती थी? ये राजा को सलाह देने का काम करती थी। ये क्या करती थी? राजा को सलाह देने का काम करती थी ये सभा और समिति दोनों। तो जो सभा थी वो श्रेष्ठ और संभ्रांत लोगों की संस्था थी, और जो समिति थी, जो समिति थी वो किसकी संस्था थी? वो सामान्य लोगों की, सामान्य लोगों की संस्था थी, है ना। ये समझ में आया? सभा और समिति कौन थे? राजा को सलाह देने वाली संस्थाएं थी। वैदिक काल में गोविष्टि नामक शब्द का प्रयोग किसके लिए, किस लिए किया जाता था? किसके लिए किया जाता था बताइए आप लोग। अच्छा एक चीज और, जो सभा और समिति के जो अध्यक्ष हुआ करते थे, इनके अध्यक्ष को क्या कहते थे? अगर कभी पूछ दे तो ईशान। इनके अध्यक्ष को क्या कहते थे? ईशान कहते थे। अध्यक्ष को क्या कहते थे? ईशान। तो ये बताइए आप लोग, वैदिक काल में गोविष्टि नामक शब्द का प्रयोग किस लिए किया जाता था? युद्ध के लिए। युद्ध के लिए किया जाता था। किसके लिए किया जाता था? युद्ध के लिए किया जाता था। अच्छा, युद्ध से ही एक चीज और याद आया कि एक था जो है दसराज्ञ युद्ध। ये इसके बारे में आप लोगों ने पढ़ा दसराज्ञ युद्ध। ऋग्वेद के सातवें मंडल में, सेवेंथ मंडल में इसका उल्लेख है। ऋग्वेद के सातवें मंडल में इसका उल्लेख है दसराग युद्ध का। ये किस नदी के तट पर लड़ा गया था? परुष्णी, परुष्णी नदी के तट पर ये लड़ा गया था। और परुष्णी किसे कहा जाता था? किस नदी का पुराना नाम था? रावी। किसका नाम था? रावी नदी का। ये रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। ठीक, तो ये थे हमारे आज के पंद्रह प्रश्न। इन पंद्रह प्रश्न के आप नोट्स देखिए, आप लोग नोट्स बनाते जाइए, वरना फिर कोई मतलब नहीं होता। आप YouTube पे अपना समय फिर खराब कर रहे हैं। अगर सिर्फ इसको आप देख रहे हैं तो अपना समय बेकार कर रहे हैं, कोई मतलब नहीं इन चीज़ों का। अगर आप नोट्स नहीं बना रहे हैं, देखिए आपको क्या लग रहा है कि ये सिर्फ पंद्रह प्रश्न है, इससे क्या होगा सर? आप ये सोचिए, ज्योग्राफी की और हिस्ट्री की दोनों क्लासेस मिला के कितना हो जा रहा है, दोनों क्लासेस मिला करके कितने कितने क्वेश्चंस हो जा रहे हैं, डेली थर्टी। और अगर आपने पाँच दिन, पिछले पाँच दिन अगर आपने कायदे से क्लास की है तो इस थर्टी क्वेश्चंस में कम से कम तो बीस और फैक्ट्स बता देता हूं। चलिए इनको काट दीजिए, आप तीस ही मान लीजिए, आप मान लीजिए कि इनको नहीं, मत गिनिए इनको, तीस ही मान लीजिए। तो अगर जी आपने पाँच दिन क्लास किए होंगे तो आपके कम से कम 150 फैक्ट्स के नोट्स होने चाहिए आपके पास। थ्री फाइव या फिफ्टीन, तो 150 फैक्ट्स के नोट्स होने चाहिए आपके। अब तक तीन, कम से कम चार पाँच पेज नोट्स के भर जाने चाहिए थे अब तक। क्या आपके पास पाँच पेज के नोट्स हैं?
अगर नहीं है तो फिर EXAM में आप रिवीजन नहीं कर पाओगे, और जब बिना रिवीजन किए अगर आप गए तो ये क्वेश्चंस यहाँ से अगर आए भी तो गलत हो जाएंगे आपके क्वेश्चंस, आपके क्वेश्चंस क्या होंगे, गलत हो जाएंगे। तो फिर ये आपने आज जो क्लास की है, जो मेहनत की है, जो आपने समय दिया, वो तो बेकार हो गया ना, कोई मतलब नहीं रह गया। तो नोट्स बनाइए और उसको रिवाइज कीजिए आप लोग प्लीज, है ना।